हेलो फ्रेंड्स, मैं मनदीप स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने चैनल पर। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में पफ स्लीव्स का डिज़ाइन मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो देखिए, मेरा अस्तर का कपड़ा है। कटिंग करने के लिए सबसे पहले हम अस्तर के कपड़े को इस तरीके से फोल्ड करके रख लेंगे। नीचे एक लाइन ड्रॉ करके कपड़े को सीधा कर लेना है और इसके बाद टोटल लंबाई लेनी है। तो जितनी भी लेंथ आपको तैयार रखनी है उसमें एक इंच मार्जिन का प्लस करके टोटल लंबाई आप लीजिएगा। तो मैं यहाँ पर मार्किंग कर रही हूँ पाँच इंच पर। लेंथ आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। मैंने टोटल लंबाई पाँच इंच ली है और आर्म होल राउंड आपका जो भी होता है उसका आप मार्किंग करके लीजिएगा। मेरे मेजरमेंट में साढ़े सात इंच है। साढ़े सात इंच पे मार्क करेंगे और छोटी स्लीव से तो हम इसे ढाई इंच पर डाउन रखेंगे, टू पॉइंट फाइव इंच पर। इस तरीके से स्लीव्स का शेप दे देना है। नीचे का बॉटम का आपका जो भी मेजरमेंट होता है उसका हाफ लीजिएगा, प्लस आपको दो इंच एक्स्ट्रा लेना है मार्जिन के लिए। इस तरीके से ऊपर और नीचे दोनों तरफ से दो इंच का मार्जिन मैंने लिया हुआ है यहाँ पर। तो जो सिंपल स्लीव्स की मार्किंग होती है हमारी वो मैंने कर ली है। देखिए, स्लीव्स को कट कर लेना है इस तरीके से। तो स्लीव्स की कटिंग मैंने यहाँ पर कर ली है। स्लीव्स कट करने के बाद हमें इसे मेन फैब्रिक पर रखकर भी कट कर लेना है। मेन फैब्रिक पर भी मैंने इसका कटिंग कर लिया है। अब देखिए, हमें यहाँ पर इस तरीके से सिलाई लगानी है। तो मेन कपड़े को नीचे की तरफ सीधा करते हुए रखेंगे और ऊपर रखना है अस्तर वाले कपड़े को। और अब यहाँ पर हमने सिलाई लगानी है। सबसे पहले देखिए, ऊपर की तरफ सिलाई लगानी है। एक पैर का मार्जिन छोड़ते हुए यहाँ पर मैंने सिलाई लगा दी है। अब हमें नीचे की तरफ से भी सिलाई लगा लेनी है इस तरीके से। ऊपर और नीचे सिलाई लगाने के बाद जितना भी एक्स्ट्रा फैब्रिक बचेगा इसे कट करके निकाल देना है। और इस पैटर्न के ऊपर हमें छोटे-छोटे कट लगा देने हैं। देखिए, इस तरीके से कट लगाने से जो पैटर्न है वो अच्छी तरीके से पलट जाएगा। अब आपको इसे पलट करके सीधा करना है। देखिए, इस तरीके से पलटेंगे और कपड़े को बाहर की तरफ निकाल लेना है। तो देखिए, मैंने फैब्रिक को बाहर की तरफ निकाल लिया है। अच्छे से इसके ऊपर हाथों से फिनिशिंग कर लेनी है और ऊपर की तरफ से एक सिलाई लगा देनी है। यहाँ पर भी मैंने सिलाई लगा दी है। अब नीचे की तरफ भी सिलाई लगाकर इसे पूरा कर लेंगे। अब देखिए, हमने यहाँ पर सिलाई लगानी है बाहर की तरफ से और इस तरफ से भी सिलाई लगा लेंगे। जितना भी एक्स्ट्रा फैब्रिक निकल रहा है इसे कट करके निकाल देना है। यहाँ से भी फैब्रिक को कट कर देंगे। तो ये नॉर्मल स्लीव्स का पैटर्न देखिए मेरा रेडी हो गया है। और इसके बाद हमें नीचे की तरफ पाइपिंग लगानी है। तो एक तरफ से पट्टी को फोल्ड कर लेंगे। अब हमें देखिए यहाँ पर पाइपिंग को अटैच कर लेना है।
तो नीचे की तरफ मैंने पट्टी को सीधा करके रखा है और इस तरीके से यहाँ पर हम इसे फोल्ड कर लेंगे। पट्टी को अंदर की तरफ करते हुए पाइपिंग बनानी है हमें इस तरीके से। तो देखिए मैंने यहाँ पर पाइपिंग बनाकर इसे तैयार कर लिया है और इसके बाद अब यहाँ पर मैंने एक कपड़े का पीस लिया है और इस कपड़े के पीस की जो लंबाई है वो आपको पाँच इंच लेनी है और चौड़ाई में इसे आपको सोलह इंच, पंद्रह से सोलह इंच पे लेना है। इस तरीके से देखिए पहले हम इसे फोल्ड करेंगे और थोड़ा सा जहाँ पर खुला वाला भाग है वहाँ पर थोड़ा सा गोलाई देते हुए इसे आपको कट करना है। इससे आपकी पफ स्लीव्स का जो डिज़ाइन है वो बहुत ही अच्छा बनेगा, उसमें काफ़ी ज़्यादा पफ आएगा। अब देखिए छोटी छोटी प्लेट्स यहाँ पर बना लेनी है। एक तरफ से मैंने छोटी प्लेट्स बना ली हैं। अब इसे यहाँ पर रखना है हमें, इस तरीके से रखेंगे और यहाँ पर सिलाई लगा देंगे। जिसमें प्लेट्स डाली हैं वो पार्ट को आपको नीचे की तरफ रखना है और इस तरीके से इसे अटैच कर लेना है। अब देखिए यहाँ पर भी हमें छोटी छोटी प्लेट्स बना लेनी है इस तरीके से और दोनों प्लेट्स का जो मुंह है वो अपोजिट साइड रहेगा। ये देखिए मैंने यहाँ पर ये प्लेट्स बना ली हैं और अब इसके ऊपर हमें लेस अटैच करनी है। तो आप अपनी पसंद से कोई सी भी लेस ले सकते हैं जो अपने ब्लाउज़ डिज़ाइन में यूज़ करी हो, वही लेस आपको यहाँ पर लगा लेनी है इस तरीके से। लेस के दूसरी साइड पे सिलाई लगाएंगे। तो इसी के साथ मेरा आज का ये स्लीव्स का डिज़ाइन बन करके तैयार हो गया है। तो फ्रेंड्स आपको आज का ये डिज़ाइन कैसा लगा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।